हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। कर्मचारियों और पेंशनर्स के लिए बहुत ही बड़ी अपडेट में लेकर आया हूँ। सभी कर्मचारियों और पेंशनर्स के 18 महीने डीए एरियर्स और अन्य जो इश्यूज़ हैं सेवन्थ पे कमीशन के रिकमेंडेशन के हिसाब से जो आपको अभी नहीं मिला है सरकार की तरफ से, उसको लेकर एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। पूरे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। ये वीडियो सभी कर्मचारियों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, एज वेल एज सभी पेंशनर्स के लिए भी, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और अभी भी हमारे बहुत सारे जो कर्मचारी और पेंशनर्स वीडियो तो कंटिन्यू देखते हैं शायद, लेकिन उन्होंने अभी भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है। अगर आपकी स्क्रीन पर सब्सक्राइब का बटन लाल कलर का अभी भी दिख रहा है तो उसको सब्सक्राइब करके ब्लैक कलर का हो जाएगा सब्सक्राइब करने के बाद में, इसलिए सब्सक्राइब जरूर करिए ऐसी न्यूज़ इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स के लिए। चलिए आपको सीधा लेके चलते हैं उस वीडियो पर। पर Confederation of Central Government Employees and Worker की तरफ से एक चार्टर ऑफ डिमांड सरकार को भेजा गया है। आप देख सकते हैं इसमें टोटल जो है 14 नई 14 जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट डिमांड्स है। आप हमें पूरा देखने के बाद इसमें आप देखेंगे कौन सी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आप देख सकते हैं इसमें चार्टर ऑफ डिमांड्स में पहली जो चार्टर ऑफ डिमांड्स है, payment of arrears of D A D R withheld from January 2020 to June 2021, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है कर्मचारियों और पेंशनर्स के लिए। आप सभी को पता है कि जो 18 महीने के डीए और डीआर है वो तो आपको प्रोवाइड करा दिया गया था, लेकिन उसका जो एरियर्स है उसको प्रोवाइड नहीं कराया गया था। तो उसी के चलते सरकार से पहली डिमांड की गई है कि सरकार जो है कर्मचारियों और पेंशनर्स के जून सॉरी जनवरी 2020 से जून 2021 तक के डीए और डीआर का जो एरियर है वो उनको प्रोवाइड कराए। दूसरी आप देख सकते हैं बड़ी डिमांड है scrap new contributory pension scheme NPS जिसे बोला जाता है, restore old defined benefit pension scheme OPS to all employees, guarantee 50% of the last pay drawn as minimum pension. तो आप देख सकते हैं ये भी बहुत बड़ी डिमांड है और बहुत लंबे समय से कर्मचारियों और पेंशनर्स जो है इसको जो है एनपीएस को, यानी जो न्यू पेंशन स्कीम है इसको स्क्रैप करने की बात कर रहे हैं। साथ ही साथ जो है ओल्ड पेंशन स्कीम को फिर से रिस्टोर करने की जो है एक बड़ी डिमांड कर्मचारियों की तरफ से सरकार पे की गई है, तो उसमें आप देख सकते हैं। और साथ ही साथ 50% की जो आप रिटायरमेंट के बाद में जो लास्ट पे ड्रोन होगा मिनिमम पेंशन वो उसमें रखी जाए। तीसरी नंबर बड़ी डिमांड आप देख सकते हैं, scrap the draconian F R fifty six J and I and rule forty eight of C C S pension rules nineteen seventy two, stop terrorising and victimising employees. इसमें पॉइंट नंबर 2 देख सकते हैं, withdraw the attack against the recognised status of association and federations, withdraw the anti worker wage labour codes and anti labour for reforms, stop attack on trade unions rights. तीसरे नंबर की आपने ये देख ली। चौथा आप देख सकते हैं इसमें implement five year wage revision and pension revision to central government employees and central government pensioners, appoint eighth central pay commission and revise the pay allowance and pensionary benefits of central government employees and pensioners with effect from one one twenty twenty one. जैसे ही आप सभी को पता है कि सभी कर्मचारियों और पेंशनर्स जो हैं उसमें फाइव ईयर वेज रिवीजन, साथ ही साथ पेंशन में रिवीजन की मांग कर रहे हैं जो जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं या सेंट्रल गवर्नमेंट पेंशनर्स हैं। इसके अलावा एक बहुत बड़ी डिमांड की जा रही है कि आठवें पे कमीशन को के हिसाब से जो है आठवें पे, पे कमीशन को अपॉइंट किया जाए और उसी के हिसाब से पे अलाउंसेस और जो भी पेंशनरी बेनिफिट हैं सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ और सेंट्रल गवर्नमेंट पेंशनर्स के, वो सभी एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से लागू किए जाएँ। तो एक यहाँ पर बड़ी डिमांड की गई है कर्मचारियों की तरफ से। आप देख सकते हैं कि इसमें आठवें वेतन आयोग को फिर से लाने की बात कर रही है और उसी के हिसाब से जो उसके पे अलाउंसेस और पेंशनरी बेनिफिट है वो एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से इसमें लागू किए जाने की बात कर रही हैं। साथ ही साथ इसमें पॉइंट नंबर आप देख सकते हैं ई, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, settle all anomalies arisen out of seven CPC implementation, यानी सातवें वेतन आयोग के रिकमेंडेशन के हिसाब से बहुत सारी इसमें एनोमलीज हैं, उसी एनोमलीज को इसमें जो है सेटल करने की बात इसमें की जा रही है। आगे आप देख सकते हैं पांचवा नंबर का पॉइंट इसमें ये भी इंपॉर्टेंट है, stop ban on creation of new post, fill up all 7 lakh vacant post in central government department in a time bound manner, scrap national recruitment agency, introduce department wise recruitment and, and regional recruitment for group B and C post. तो जो सात लाख वैकेंसी खाली है सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ और पेंशनर्स की, सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ की, वो सभी फिल करने की यहाँ पे एक बड़ी डिमांड की जा रही है। आगे आप इसमें देख सकते हैं पॉइंट नंबर सिक्स, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। पॉइंट नंबर सातवां देख सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ग्रामीण डाक सेवक के लिए। हम यहाँ पर देख सकते हैं regularisation of Gramin Dak Sevak and grant of civil servant status, implement remaining positive recommendations of the Kamlesh Chandra committee report. तो जो ग्रामीण डाक सेवक है उनके लिए कमलेश चंद्र कमेटी जो है रिपोर्ट गठित की गई थी और उसमें जो है ग्रामीण डाक सेवक को रेगुलाइज जो है किए जाने की बात की गई है। और तो उन्होंने बड़ी डिमांड की कि जितने भी ग्रामीण डाक सेवक हैं उनको रेगुलर किया जाए और जो सिविल सर्वेंट का स्टेटस है उनको दिया जाए। साथ ही साथ क्या कमलेश चंद्र कमेटी की जो रिपोर्ट के रिकमेंडेशन हैं, पॉजिटिव बाकी बचे हुए रिकमेंडेशन हैं वो भी लागू किए जाएँ। इसके अलावा एक बड़ी डिमांड आप देख सकते हैं पॉइंट नंबर आठ में, regularise all casual and contract workers including those joint service और आफ्टर आप देख सकते हैं वन नाइन नाइन्टी थ्री यानी एक नौ दो हज़ार एक नौ उन्नीस सौ तिरानवे के बाद में जो जो भी वर्कर्स ज्वाइन किए हैं उन सभी को जो है उन सभी कॉन्ट्रैक्ट या कैजुअल बेस पर जो कर्मचारी काम कर रहे हैं उन सबको परमानेंट किया जाए, ये भी एक बड़ी डिमांड है। इसके अलावा एक और बड़ी डिमांड आप देख सकते हैं पॉइंट नंबर नाइन में है, settle all COVID nineteen related issue pertaining to central government employees and pensioners on top priority basis that treat the period of absence during lockdown as a duty, grant full wages of casual, part-time, cognizant and contract workers during the lockdown period, payment of compensation rupee twenty lakh to family of deceased due due to corona. तो आप देख सकते हैं कि कर्मचारियों और पेंशनर्स की एक बड़ी डिमांड ये भी कि उनकी जो भी कोविड नाइन्टीन के जो भी इशूज़ थे सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ और पेंशनर्स को, उनको प्रायोरिटी टॉप प्रायोरिटी बेसिस पर उनको सभी को सॉल्यूशन किया जाए। पॉइंट नंबर दस देख सकते हैं आप यहाँ पे, grant equal pay for equal work of for all, remove disparity in pay scales between central secretariat staff and similarly placed staff working in the field unit of various departments. तो जो इक्वल पे के बदले इक्वल वर्क की बात है उसमें जो है बराबर उनको पैसा दिया जाए और जो भी इसके पे स्केल के बीच में जो भी डिस्पैरिटी है उन सभी को जो है जो सबके उसमें सारी जो भी प्रॉब्लम्स हैं उन सबको दूर किया जाए। इसके अलावा आप देख सकते हैं पॉइंट नंबर इलेवन में, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, implement seven C P C wage revision and pension revision to remaining autonomous bodies, employees and pensioners, ensure payment of full arrears without further delay, grant bonus to autonomous bodies employees pending from 2016-17 onwards. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, एक जो है डिमांड है। आप देख सकते हैं पॉइंट नंबर बारह पर, remove arbitrary five percent ceiling imposed on compassionate appointments, grant appointment in all eligible cases. इसके अलावा थर्टी नंबर आप देख सकते हैं, grant five time five time bound promotions to all group B and C employees, complete cadre review in all departments in a time bound manner. ये बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट जो है डिमांड है। आप देख सकते हैं कि सरकार के कर्मचारियों और कर्मचारी जितने भी है बी और सी एम्प्लॉइज़ के, उन सभी को पांच टाइम बाउंड प्रमोशन दिए जाएं। साथ ही साथ जो भी कैडर रिव्यू है सभी डिपार्टमेंट में किया जाए कि कितनी जगह पे क्या कैडर की क्या स्ट्रेंथ है, क्या सिचुएशन बनी हुई है। इसके अलावा पॉइंट नंबर फोर्टीन है, वो भी आप देख सकते हैं, ensure prompt functioning of various negotiation further under the JCM skills schemes at all levels. तो ये बड़ी चौदह डिमांड्स हैं सरकार की, कभी कर्मचारियों को एक चार्टर ऑफ डिमांड सरकार को दिया गया।